So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहला प्रश्न देखिए, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे ये हम कब मनाते हैं? 14 दिसंबर को। और अगर पूछा जाए किस राज्य को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया तो आंसर होगा राजस्थान को। वैसे हमारे केंद्रीय ऊर्जा मंत्री कौन है? आर के सिंह है। Father of nano technology in India ये कहा जाता है सी एन आर राव को। और आपको इनके नाम से याद आ गया होगा, अभी इन्हें अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। फिर बताना है Times athlete of the year 2021 चुना गया किसको? सिमोन बाइल्स को। और अगर आपसे पूछे Times person of the year 2021 किसे चुना गया था तो आंसर होगा एलन मस्क को, टेस्ला के संस्थापक। लद्दाख का पहला एफएम रेडियो स्टेशन कहाँ पे लॉन्च हुआ? लेह में, जिसका नाम है टॉप 91.1 एफएम स्टेशन। अरुणाचल प्रदेश की राजकीय तितली घोषित किया गया था केसर ए हिंद को। सिक्किम की राजकीय पूछूंगा तो केटली आंसर कर देना। अभी लद्दाख का राजकीय पशु किसे घोषित किया गया? हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड को। और राजकीय पक्षी बना काली गर्दन वाली क्रेन। चलिए आपके लिए एक प्रश्न है, अरुणाचल प्रदेश के अभी ब्रांड एम्बेसडर कौन बने थे? कमेंट बॉक्स में टाइप करो। चार रनवे वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अच्छा मुझे आप बताओ गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट कहाँ पर है? असम में है गोपीनाथ बारदोलाई, जिन्हें आधुनिक असम का संस्थापक कहा जाता है। और आपसे पूछे सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहाँ पर है, तो ये कोलकाता में है। इन्हीं की जयंती होती है तेईस जनवरी को, उसको हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। और वैसे पांच अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला राज्य बन गया उत्तर प्रदेश। किस एफ वन ड्राइवर को नाइटहुड उपाधि मिली? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन। ये वैसे तो ब्रिटेन से है और किस कार कंपनी के ड्राइवर है? तो मर्सिडीज के। अच्छा, क्या एक प्रश्न का जवाब दोगे आप? रविंद्रनाथ टैगोर ने किस घटना के बाद इस उपाधि को त्याग दिया था? तो 13 अप्रैल 1919 में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके बाद उन्होंने इस उपाधि को त्याग दिया था। 2022 में महिला अंडर 18 और under 19 South Asian football federation championship की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा भारत। ये जो अंडर 18 होंगे ये मार्च में होंगे और अंडर 19 जो होंगे ये जुलाई अगस्त में होंगे। अभी 2021 में South Asian football federation men's championship हुई थी जिसको भारत ने जीता है नेपाल को हरा के, जो मालदीव में हुआ था। एशियन डेवलपमेंट Bank का हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। स्थापना होती 1966 में। प्रेसिडेंट है मसात्सुको असाकावा और वाइस प्रेसिडेंट है अशोक लवासा। इन्होंने एक बुक भी लिखी है अभी, इन्होंने एक बुक भी लिखी है अभी, उसका नाम है an ordinary life portrait of an Indian generation. Ease of doing business report ये कौन जारी करता है, या यूं कहूं कि ये जारी करता था, इसने भी इसको बंद कर दिया, तो आंसर है वर्ल्ड Bank। World Bank.
लास्ट टाइम इसको जारी किया था तब इसमें भारत की रैंक थी 63। और हाँ गाइस, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस और पाएं अंकुश लांबा, आशीष अरोड़ा, निमिषा बंसल और इंडिया के और भी टॉप एडुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पर। देखो, आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप Bank एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और देखिए, जितने भी अपकमिंग बैचेज हैं उनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जल्द ही प्लस सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ा दी जाएगी। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? CRACK EXAM 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं। बताइए, अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस ये सितंबर के पहले शनिवार को मनाया जाता है। 2021 में हमने इसको 4 सितंबर को मनाया। अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस 5 सितंबर को मनाते हैं। इस दिन हम नेशनल टीचर डे भी मनाते हैं। और वर्ल्ड टीचर डे इसके एक महीने बाद 5 अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये होता है 8 सितंबर को। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे ये 10 सितंबर को होता है। थीम क्या रही? Creating hope through action. World first aid day 11 सितंबर को। नेशनल हिंदी डे होता है 14 सितंबर को। वर्ल्ड हिंदी डे आप जानते हो 10 जनवरी को होता है। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 15 सितंबर को होता है। थीम क्या रही? Strengthening democratic resilience in the face of future crisis. World ozone day कब होता है? 16 सितंबर को। और थीम क्या रही? Montreal protocol keeping us our food and vaccine cool. World heart day कब होता है? 29 सितंबर को। थीम क्या रही? यूज हार्ट टू कनेक्ट। और विश्व अल्जाइमर दिवस कब होता है? तो आंसर होगा 21 सितंबर को। थीम रही नो डिमेंशिया नो अल्जाइमर, यानी कि मनोभ्रंश को जाने, अल्जाइमर को जाने। अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। अच्छा बताइए, इफ्को के अध्यक्ष का निधन हो गया था, उनका नाम क्या है? बलविंदर नकई। इफ्को मतलब क्या होता है? इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव। किस राज्य के करप्पुर कलमकारी पेंटिंग और कल्लाकुरिची वुड नक्काशी को जीआई टैग दिया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार बन गए Amit Khare. CKP award for global business sustainability leadership से सम्मानित किया गया माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला को। ऑक्सीजन पार्क का उद्घाटन कहां पे किया गया? त्रिपुरा के अगरतला में।
और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने किस देश को पूर्णकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया था? तो आंसर होगा भारत को। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर मिलेगा पेरिस, फ्रांस में। आरबीआई ने अभी किस स्मॉल फाइनेंस Bank को बैंकिंग लाइसेंस दिया? तो आंसर होगा Unity small finance bank. Vegan leather पहल के लिए पीटा इंडिया पुरस्कार मिलेगा जेम्स जेम्स संगमा को, जो कि मेघालय के पर्यावरण मंत्री हैं। पेटा की फुल फॉर्म क्या होती है? People for the ethical treatment of animals. अच्छा, सरकारी कर्मचारियों को राजनीति चुनाव में भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया किसने? हरियाणा ने। हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ है, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय और मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर। अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेरह अक्टूबर को। इंग्लिश में बोलेंगे तो international day of disaster reduction. फिर बताना है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का शुभंकर किसे बनाया गया? ईभा को, जो कि एक एशियाई शेरनी है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मेरा घर मेरा नाम योजना शुरू की? तो आंसर होगा पंजाब ने। आप कह दीजिए ये जो मिशन लाल लकीर योजना चलती थी वहाँ पे उसका नया नाम है। एक दिवसीय शतक बनाने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की खिलाड़ी बन गई है एमी हंटर, जो कि आयरलैंड की प्लेयर है। विश्व गठिया दिवस ये मनाया जाता है 12 अक्टूबर को। इसकी क्या थीम रही थी 2021 में? Don't delay, connect today, time to work. किसे एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड का सीईओ बनाया गया? अरुण कुमार मिश्रा को। दुनिया की पहली स्वचालित चालक रहित ट्रेन यानी कि सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन का अनावरण किया गया, शुरू किया गया जर्मनी में। जर्मनी की कैपिटल होती है बर्लिन, करेंसी यूरो है। भारत पे के बोर्ड में चेयरमैन के रूप में शामिल किया गया रजनीश कुमार को, एसबीआई के पूर्व अध्यक्ष हैं ये। बताओ, अभी अभी रजनीश कुमार ने एक बुक लिखी थी, डेली Current Affairs पढ़ते होंगे आप, या आपकी CRACK EXAM एप्लीकेशन में टॉपिक वाइज क्विज अपलोड होती है वो क्विज सॉल्व करते होंगे, या यहीं रिवीजन वाली क्लास में ही मैंने आपको कई बार रिवाइज कराया है, तो इनकी बुक का नाम आपको बताना है। अगला है सुरक्षित स्वच्छ। बताओ सुरक्षित स्वच्छ स्वस्थ और सतत पर्यावरण को मानवाधिकार के रूप में मान्यता दी अभी United Nation Human Right Council ने, जिसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। अच्छा, ऊपर मैंने प्रश्न पूछा था ना रजनीश कुमार ने कौन सी बुक लिखी है, तो आपने कमेंट बॉक्स में लिख दिया होगा उसे। जिसको नहीं पता है, नहीं याद है, मैं एक बार बता देता हूँ, अगली बार से ध्यान रखना। बुक का नाम है the custodian of trust, the custodian of trust. अगला है किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने आंगनबाड़ी ऑन व्हील्स पहल को शुरू किया? तो आंसर होगा दिल्ली। ऑपरेशन आयरन आइलैंड जो कि एक वायु प्रतिरक्षा अभ्यास है, ये किस देश के द्वारा शुरू किया गया था? अमेरिका के द्वारा। इसमें इसने दो iron dome missile defence system को इसराइल से खरीदा और उसे तैनात किया।
और इसी तैनाती से जुड़े अभियान को ये अभ्यास नाम दिया गया। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। और हाँ गाइज, अगर आप में से कोई मंथली वीडियोस का वेट कर रहे थे तो जनवरी का फर्स्ट वाला पार्ट अपलोड हो चुका है, क्विज अपलोड हो जाएगी, पीडीएफ भी उसकी आ जाएगी, तो वीडियो सेक्शन में जाके चेक कर लीजिए। अभी तो प्लेलिस्ट बनी नहीं है क्योंकि एक ही वीडियो अपलोड हुआ है, दो तीन वीडियोस अपलोड होते हैं उसकी प्लेलिस्ट भी बन जाएगी। वैसे आपकी CRACK EXAM एप्लीकेशन पे आप जाओगे क्विज वगैरह लगाने तो वहाँ ऊपर ही ऊपर आप देखेंगे, वहाँ पे फोटो आपको दिखेगा उसका, उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो वो वीडियो खुल जाएगा। और टॉपिक वाइज की जो आप क्विज वगैरह कहते हो, अपॉइंटमेंट्स का सेक्शन तैयार हो चुका है, तीन चार सेट बन चुके हैं, तो वो भी आप जा करके वहाँ पे लगा लेना। अभी हम बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला का नाम माया एंजेलो। भारतीय रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद का नाम को बदलकर क्या कर दिया? Train manager. भारत में सबसे पसंदीदा यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस लाभार्थी Bank बन गया पेटीएम पेमेंट Bank, जिसका हेडक्वार्टर है नोएडा यूपी में। एमडीसीओ सतीश कुमार गुप्ता है और अध्यक्ष तो आप जानते ही हो Vijay Shekhar Sharma. Guinness book world records के द्वारा किस कछुए को दुनिया का सबसे उम्रदराज जीवित स्थलीय जीव घोषित किया गया? तो आंसर होगा जोनाथन को। वैसे विश्व कछुआ दिवस कब मनाते हैं? तेईस मई को। भारतीय सेना दिवस पंद्रह जनवरी को मनाते हैं। इसरो ने गगनयान मिशन के लिए क्रायोजेनिक इंजन का कहाँ पे कहाँ से सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा महेंद्रगिरी, तमिलनाडु से। इसरो का पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन है ये गगनयान मिशन। अभी इसरो के नए चीफ भी बन गए कौन? एस सोमनाथ। अच्छा, 2024 में जो पेरिस ओलंपिक होंगे तब तक तक भारोत्तोलन यानी कि वेट लिफ्टिंग के लिए हाई परफॉर्मेंस डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया अवनीश पांडु को। कौन सा देश भारत से ब्रह्मोस क्रूज मिसाइलें खरीदेगा? तो आंसर होगा फिलीपींस। फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, यहीं पे एशियन डेवलपमेंट Bank का हेडक्वार्टर मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र भी यहीं पर है। फिलीपींस पीसो यहाँ की करेंसी है, प्रेसिडेंट रोड्रिगो दुतर्ते। निकारागुआ देश के राष्ट्रपति बन गए डैनियल ऑर्टेगा। निकारागुआ की कैपिटल है मानागुआ, करेंसी है कोर्डोबा। पूर्वोत्तर राज्यों की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए किसने नॉर्थ ईस्ट ऑन व्हील्स अभियान शुरू किया? मीनाक्षी लेखा ने। संस्कृति राज्य मंत्री हैं ये। और गणतंत्र दिवस समारोह अब से हर साल कब से मनाया जाएगा? तेईस जनवरी से। अभी तक हम चौबीस जनवरी से मनाते थे। तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती होती है तो इसको भी शामिल किया जाएगा। वैसे इनकी जयंती यानी कि तेईस जनवरी को हम पराक्रम दिवस के रूप के रूप में मना रहे हैं। तो गाइज ये था आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा।